चलिए नेक्स्ट टेक्स्ट पर आ जाइए। प्रैक्टिस सेट नंबर है ये 274 प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम इंपॉर्टेंट currentaffairs के प्रश्नों पर ही। तो मॉर्निंग में जो currentaffairs था उसमें 12 इंपॉर्टेंट प्रश्न थे और इसमें 8 इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, तो यानी टोटल आज हमने प्रैक्टिस की 20 इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। तो पहला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार के तहत कितनी धनराशि सम्मान के तौर पर दी जाती है? 5 लाख रुपए, 25 लाख रुपए, 11 लाख रुपए, 4 लाख रुपए। और ज्ञानपीठ पुरस्कार 2023 से दो लोगों को सम्मानित किया गया है, ठीक है, एक है गुलजार और दूसरे माधवाचार्य। तो 11 लाख रुपए की जो धनराशि है इसमें वो सम्मान के तौर पर दी जाती है ज्ञानपीठ पुरस्कार में। देखिए वर्ष 2023 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है उर्दू कवि और गीतकार गुलजार को और संस्कृत विद्वान जगतगुरु रामभद्राचार्य को दिया गया। यह पुरस्कार दूसरी बार संस्कृत के लिए और पांचवी बार उर्दू के लिए दिया गया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार से जुड़ी इंपॉर्टेंट बातों को यदि हम देखें तो इस पुरस्कार के तहत विजेता को कितनी 11 लाख रुपए का नगद पुरस्कार मिलता है, एक ट्रॉफी मिलती है, एक प्रशस्ति पत्र मिलता है। पहला व्यक्ति जो ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करता थे जी शंकर कुरुप, और उन-, 1966 में बांग्ला लेखक ताराशंकर बंदोपाध्याय को दूसरा ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। और एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है, हिंदी भाषा में पूछ ले तो हिंदी विषय में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? सुमित्रा नंदन पंत। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। Global hunger index, global hunger index Hindi में वैश्विक भूख सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, चौरानवा, एक सौ पंद्रहवा, एक सौ पाँचवा, एक सौ पैंतीसवा। भारत का स्थान है एक सौ पाँचवा, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। देखिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स जीएचआई एक व्यापक उपकरण है जो वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर भूख को ट्रैक और मापता है। भारत के प्रदर्शन की बात करें तो भारत 127 देशों में 105वें स्थान पर है, जो गंभीर भूख श्रेणी में आता है। और जीएचआई स्कोर कितना है भारत का? 27.3, जो गंभीर भूख के स्तर को दर्शाता है। सबसे अच्छे पायदान पर या शीर्ष देश कौन सा है जिसकी हालत सबसे ठीक है? शीर्ष प्रदर्शन करने वाला है बेलारूस, उसकी रैंक 1 है। और सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला है सोमालिया, ठीक है, 127 में से 127वां सबसे अंतिम स्थान। देखिए यह जो रिपोर्ट है भारत में या किसी भी देश में भूख और कुपोषण की गंभीरता को उजागर करती है और इसे दूर करने के लिए सामूहिक प्रयासों की आवश्यकता पर बल देती है।
इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2024 से सम्मानित किए गए हैं Mithun Chakraborty. Option number B है इसका आंसर। तो बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता हैं ये, डिस्को किंग के नाम से मशहूर हैं, भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में नाम है मिथुन चक्रवर्ती। इनको भारतीय सिनेमा में इनके उत्कृष्ट योगदान के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया, दादा साहब फाल्के अवार्ड। और यह पुरस्कार उनको 8 अक्टूबर 2024 को सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह के दौरान प्रदान किया गया। देखिए, पेरिस ओलंपिक जो नॉर्मल ओलंपिक हैं वो समाप्त हुए, उसके बाद पेरिस में ही पैरा ओलंपिक हुए। तो अधिकतर प्रश्न पैरा ओलंपिक से भी करते हैं एग्जाम्स में, क्योंकि जो नॉर्मल ओलंपिक है उसको सब पढ़ के चले जाते हैं, पैरा को छोड़ देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर है यहाँ पर, फ्रांस की राजधानी में आयोजित पेरिस 2024 पैरा ओलंपिक में रिकॉर्ड कितने पैरा एथलीटों ने भारत का प्रतिनिधित्व किया? कितने गए थे? कुल चौरासी पैरा एथलीट, कुल चौरासी पैरा एथलीटों ने भारत का प्रतिनिधित्व किया था, जिनमें से सात ने गोल्ड मेडल जीते और कुल मिलाकर उनतीस लोगों ने कोई ना कोई पदक जीता। ठीक है, इस उनतीस में सात स्वर्ण पदक हैं जिनसे ही एग्जाम में प्रश्न बनेगा। एक तो नंबर ऑफ टोटल पे बनेगा, इस पे बन सकता है कुल कितने पदक जीते भारत ने पैरा में, और स्वर्ण कितने हैं उनमें से सात। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो उन सात लोगों ने स्वर्ण पदक जीते उनके नाम। तो 28 से 8 सितंबर तक फ्रांस की राजधानी में आयोजित पेरिस 2024 पैरा ओलंपिक में रिकॉर्ड चौरासी पैरा एथलीटों ने भारत का प्रतिनिधित्व किया। इंपॉर्टेंट है, एग्जैक्ट डेट भी पूछ सकता है। भारत ने पेरिस 2024 खेलों में पैरा ओलंपिक इतिहास में अपना सबसे सफल प्रदर्शन किया है अभी तक का। कुल 29 पदक जीते हैं भारत के पैरा एथलीटों ने, जिनमें से सात स्वर्ण पदक हैं, नौ रजत पदक और तेरह हैं कांस्य पदक। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। पैरा ओलंपिक 2024 में निम्नलिखित में से किसने स्वर्ण पदक नहीं जीता? तो सात लोगों ने जीता है, उन सात में से तीन खिलाड़ी इसमें हैं, अवनी लेखरा, सुमित अंतिल, मरियप्पन थंगवेलु, धर्मवीर। देखिए, मरियप्पन थंगावेलु को तो आदत है एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल स्वर्ण पदक जीतने की, लेकिन इस बार थोड़े से चूक गए, इस बार कांस्य पदक ही ये जीत पाए। धर्मवीर ने एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता है, सुमित अंतिल ने स्वर्ण पदक जीता है, अवनी लेखरा ने शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता है। फिलहाल इसका आंसर क्या हो जाएगा? Mariyappan Thangavelu, option number C.
तो अवनी लेखरा पैरा ओलंपिक खेलों में दो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं। उन्होंने महिलाओं की 10 metre air rifle standing S H one shooting स्पर्धा में विश्व रिकॉर्ड स्कोर के साथ अपने खिताब को डिफेंड किया, यानी स्वर्ण पदक जीता इन्होंने। बाकी भाला फेंक खिलाड़ी सुमित अंतिल ने भी पैरा ओलंपिक में अपना खिताब डिफेंड करने वाले पहले भारतीय पुरुष खिलाड़ी के रूप में इतिहास रच दिया। उन्होंने पुरुषों की भाला फेंक एफ सिक्सटी फोर में सत्तर दशमलव पाँच नौ मीटर के शानदार थ्रो के साथ गोल्ड मेडल जीता, यानी स्वर्ण पदक जीता, जो एक नया पैरा ओलंपिक रिकॉर्ड है। बात करें मरियप्पन थंगवेलु की, लगातार तीन साल से ये पैरा ओलंपिक में पदक जीत रहे हैं। ठीक है, रियो 2016 में स्वर्ण पदक जीता था इन्होंने और टोक्यो 2020 में रजत पदक जीता था इन्होंने। इस बार कांस्य पदक जीता है इन्होंने और यही आंसर हो जाएगा। बाकी भारत ने पहली बार एथलेटिक्स में दो रिकॉर्ड दर्ज किए हैं, जिसमें धर्मवीर और परनब सूरमा ने पुरुषों की club throw F fifty one स्पर्धा में क्रमशः स्वर्ण पदक जीता। तो धर्मवीर धर्मवीर ने जीता स्वर्ण पदक और रजत पदक जीता परनब सूरमा ने। ठीक है, तो यहाँ आंसर स्वर्ण पदक जीतने वाले व्यक्ति खेल खिलाड़ी का नाम धर्मवीर, सुमित अंतिल और अवनी लेखरा। जो नहीं है तो कौन नहीं है? मरियप्पन थंगवेलु, क्योंकि मरियप्पन थंगवेलु ने कांस्य पदक जीता है। अब ये तालिका बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये वो सात खिलाड़ी हैं जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। अवनी लेखरा, नितेश कुमार, सुमित अंतिल, हरविंदर सिंह, धर्मवीर, प्रवीण कुमार, नवदीप सिंह। अवनी लेखरा ने शूटिंग में जीता। इवेंट का नाम क्या है? दस मीटर महिला दस metre air rifle standing S H one में स्वर्ण पदक जीता। नितेश कुमार ने बैडमिंटन में पुरुष एकल एस एल थ्री में स्वर्ण पदक जीता। सुमित अंतिल ने एथलेटिक्स में, उसमें भी क्या, पुरुषों का javelin throw F sixty four में स्वर्ण पदक जीता। हरविंदर सिंह ने तीरंदाजी यानी पुरुष इंडिविजुअल रिकवर ओपन में स्वर्ण पदक जीता। एथलेटिक्स में धर्मवीर ने भी जीता है, लेकिन स्पर्धा उसके अंदर इवेंट क्या है, पुरुष club throw F fifty one में स्वर्ण पदक जीता। एथलेटिक्स में प्रवीण कुमार ने भी स्वर्ण पदक जीता है पुरुष high jump T sixty four में, और नवदीप सिंह ने एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीता है पुरुष भाला फेंक एफ फोर्टी वन। ठीक है, अवनी लेखरा, नितेश कुमार, सुमित अंतिल, हरविंदर सिंह, धर्मवीर, प्रवीण कुमार, नवदीप सिंह, ये सात खिलाड़ी हैं पैरा एथलीट भारत के जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। और कुल पदक कितने जीते गए? उनतीस पदक जीते गए। इन सभी टेस्ट की फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके, यानी Paid Telegram Group से जुड़कर। बाकी सब्सक्राइब रखना Civil Services Study चैनल को।
आसान सा प्रश्न है, दो अक्टूबर 2024 को स्वच्छ भारत अभियान के कितने वर्ष पूरे हो गए हैं? देखिए, भारत सरकार ने स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की थी दो अक्टूबर 2014 को। इंपॉर्टेंट है तो दस साल पूरे हो गए, डी है इसका आंसर। स्वच्छ भारत अभियान पे कई बार प्रश्न बना एग्जाम में। तो स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत दो अक्टूबर 2014 को हुई थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महात्मा गांधी के स्वच्छ भारत के सपने को पूरा करने के लिए इस अभियान की शुरुआत की थी। इस अभियान के तहत खुले में शौच को खत्म करने और ठोस अपशिष्ट प्रबंधन में सुधार करने का लक्ष्य रखा गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन से अंतरिक्ष अभियान शनि ग्रह के लिए भेजे जा चुके हैं? हमारे सौरमंडल का ग्रह जो कि एक इनर और आउटर प्लेनेट में आउटर प्लेनेट आउटर प्लेनेट है, ठीक है, ये भी पूछ लिया जाता है भूगोल में, इनर आंतरिक ग्रह कौन से, बाह्य ग्रह कौन से। केशिनी अंतरिक्ष यान, पायोनियर इलेवन अंतरिक्ष यान, वीनस ऑर्बिटर मिशन। शनि के लिए कौन कौन से हैं? केसिनी अंतरिक्ष यान है और पायोनियर इलेवन अंतरिक्ष यान। तो पहला है, दूसरा है, बाकी वीनस तो वीनस शुक्र के लिए होगा। वीनस ऑर्बिटर मिशन ये इसरो का है, ठीक है, इसरो जाएगा, इसरो का अंतरिक्ष यान भेजा जाएगा आने वाले चार से पाँच वर्षों में शुक्र ग्रह पर। तो इसका आंसर हो जाएगा केवल एक और दो बी। देखिए, वीनस ऑर्बिटर मिशन जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मिशन है। यह मिशन शुक्र ग्रह के बारे में अध्ययन करेगा और इसे 29 मार्च 2028 को लॉन्च किया जाएगा। बाकी शनि ग्रह के अभियान में केसनी नाम का रोबोटिक अंतरिक्ष यान भेजा गया था। केसनी अंतरिक्ष यान के जरिए शनि ग्रह और उसके छल्लों तथा उसके चंद्रमाओं, चंद्रमा यानी उसके उपग्रहों का अध्ययन किया गया था। केसनी अंतरिक्ष यान ने शनि ग्रह के चंद्रमा टाइटन के बादलों और धूल के समय के साथ बदलाव का अध्ययन किया। शनि ग्रह के अध्ययन के लिए पायोनियर 11 नाम का अंतरिक्ष यान भी भेजा गया था। पायोनियर 11 अंतरिक्ष यान ने शनि ग्रह के एफ वलय और एक नए उपग्रह की खोज की थी। देखिए, पायोनियर 11 अंतरिक्ष यान ने शनि ग्रह का जो तापमान है वो एक माइनस एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया था। अच्छा, ये दोनों के दोनों जो है ना, केसिनी और पायोनियर, ये नासा के द्वारा भेजे गए अंतरिक्ष मिशन हैं, ठीक है। और नासा को हेल्प की थी इतावली अंतरिक्ष एजेंसी ने।
और ये जो केसिनी है, केसिनी ये तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम का फेवरेट है। पिछले दस वर्षों में बहुत प्रश्न पूछे गए एग्जाम्स में। अगर आप प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को उठाकर देखेंगे तो केसिनी पर हर स्टेट के स्टेट पीसीएस में सवाल बने हैं, चाहे उत्तराखंड पीसीएस हो, उत्तर प्रदेश पीसीएस हो, बिहार पीसीएस हो, एमपी पीसीएस हो, और चाहे यूपीएससी सिविल सेवा की परीक्षा हो। तो एक और प्रश्न ले लो केसिनी से। केसिनी मिशन के संबंध में कौन सा कथन सही है? यह नासा का अंतरिक्ष मिशन था जिसे शनि ग्रह पर भेजा गया था। यह शनि की कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला अंतरिक्ष यान था। इसमें शनि ऑर्बिटर और एक लैंडर शामिल है। ये सारे के सारे सही हैं, बिल्कुल ये सारे के सारे सही हैं। पहला भी करेक्ट है, दूसरा भी करेक्ट है, तीसरा भी करेक्ट है। इसमें एक शनि के लिए ऑर्बिटर था, सैटर्न ऑर्बिटर, और एक लैंडर था। किसके लिए? शनि ग्रह के उपग्रह के लिए या उसके चंद्रमा के लिए। तो फिलहाल डी होगा इसका आंसर। देखिए केशिनी मिशन है क्या? केशिनी, केशिनी ह्यूजेंस एक मानव रहित है, ठीक है। अगर मानव निर्मित पूछे एग्जाम में, वैसे तो बहुत प्रश्न ऑलरेडी बन चुके हैं, तो मानव रहित अंतरिक्ष यान था ये, जिसे शनि ग्रह पर भेजा गया था। शनि ग्रह पर भेजा गया यह चौथा, जबकि इसकी कक्षा में प्रवेश करने वाला पहला अंतरिक्ष यान था, इसलिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए प्रश्न बनते हैं इस पर। इसके डिज़ाइन में एक शनि ऑर्बिटर और शनि के चंद्रमा टाइटन के लिए एक लैंडर शामिल है। और इस अंतरिक्ष यान को कब भेजा गया था? पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे को लॉन्च किया गया था। ये बाह्य सौरमंडल में उतारा गया ये पहला अंतरिक्ष यान था, यानी शनि ग्रह पर, ठीक है, उसके ऑर्बिट में, उसकी कक्षा में। ये है ना वो इनर प्लेनेट हो गए अंदर के, फिर आउटर प्लेनेट हो गए, जैसे कि बुध हो गया, शुक्र हो गया, मंगल, पृथ्वी, ये इनर प्लेनेट हो गए। उसके बाद बाद के वो आउटर प्लेनेट हो गए, यानी आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह। तो आठ प्रश्न एडिट थे ये, प्रैक्टिस कर लीजिएगा इनकी। मॉर्निंग में बारह प्रश्न थे, आठ ये, तो आज हमने प्रैक्टिस की ट्वेंटी इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। धन्यवाद।